ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं प्रहार। अब बात करेंगे nitish kumar की। देखिए, देश में तीसरी बार एनडीए की सरकार बन रही है, लेकिन bjp की राह इस बार इतनी आसान होने वाली नहीं। bjp इस बार बहुमत के लिए टीडीपी और जेडीयू जैसे दलों के समर्थन के सहारे टिकी होगी। सरकार बनने के पहले से ही उम्मीद जताई जा रही है कि सहयोगी दल समर्थन की कीमत bjp से वसूल सकते हैं और इसकी अभी से तस्वीर दिखने लगी है। PM Modi के तीसरी बार शपथ लेने से पहले ही जेडीयू ने अपनी डिमांड सामने रख दी है। बिहार के cm nitish kumar के बेहद करीबी और राज्य के मंत्री विजय चौधरी ने बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग कर दी है। बिहार को विशेष राज्य के दर्जा जेडीयू की कोई नई मांग नहीं है। नीतीश लंबे समय से PM Modi के सामने ये मुद्दा उठाते रहे हैं, लेकिन बदले हालात में उनकी ये मांग काफी अहम हो जाती है और अब ये संकेत उनकी पार्टी के नेताओं की तरफ से भी दिए जा रहे हैं।
हम लोग जो पहले से कहते रहे हैं कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा, विशेष मदद, विशेष पैकेज मिलनी चाहिए, और हम लोग ये स्वकारण कहते हैं, मतलब विथ रीजन कहते हैं, इसलिए कि हमारे संसाधन सीमित हैं और उस पर भी हम जब सबसे तेज गति से तरक्की कर रहे हैं और फिर भी दो सच्चाई है ना कि हम लोग सभी मानकों पर अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन फिर भी गरीबी के पैमाने पर हम गरीब रह जा रहे हैं। मतलब ये अपने आप में साबित करता है कि बिहार को जब इतना सुशासित प्रदेश है, वैसे प्रदेश को विशेष मदद मिलना चाहिए।
अब जिस विशेष मदद, विशेष राज्य के दर्जे की बात की जा रही है, दरअसल वो होता क्या है, उससे बिहार में क्या बदलेगा, ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन नीतीश के साथ साथ जेडीयू के साथ साथ आरजेडी भी है जो nitish kumar पर दबाव बनाने की कोशिश कर रही है और कह रही है कि इस मांग को उठाया जाना चाहिए, nitish kumar के पास मौका है, आपको विशेष राज्य का दर्जा दिलवाना चाहिए। अब आइए आपको बताते हैं स्पेशल पैकेज क्या होता है और इसे किन राज्यों को दिया जा सकता है, ये जानकारी आपके सामने रखते हैं जिसकी मांग लंबे समय से बिहार को लेकर की जा रही है। सबसे पहले कि विशेष राज्य का दर्जा मिलता किसे है, तो जो पिछड़े स्टेट होते हैं उन्हें विशेष राज्य का दर्जा केंद्र सरकार की तरफ से दिया जा सकता है। अब ये मिलता क्यों है? इसीलिए मिलता है ताकि पिछड़े राज्यों में विकास की रफ्तार, विकास की जो रफ्तार है वो तेज हो चके, हो सके, विकास को रफ्तार मिल सके, विकास हो सके, हो सके, जो लोगों का जीवन है वो सुधर सके। ज्यादातर किसे दर्जा दिया जाता है तो जो दुर्गम पहाड़ी राज्य होते हैं, जहां पर सुविधाएं नहीं पहुंच पाती हैं, जहां पर संसाधन नहीं पहुंच पाते हैं, उन राज्यों को ये दर्जा दिया जाता है। अब इससे क्या लाभ होगा? लाभ इससे ये होता है, जब विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है तो लाभ ये होता है कि विशेष पैकेज मिलते हैं, टैक्स में छूट मिल जाती है, केंद्र सरकार की तरफ से एक मोटी रकम राज्य को दी जाती है जो कि राज्य की विकास के लिए काम आती है। अधिकतर ये जो विशेष राज्य का दर्जा है दुर्गम पहाड़ी राज्यों को दिया जाता है, लेकिन लंबे समय से नीतीश कुमार बिहार को विशेष राज्य मिलने की बात कर रहे हैं, विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने की बात कर रहे हैं। आपको याद होगा पिछली बार जब नीतीश कुमार ने एनडीए का साथ छोड़ा था तो यही कहा था कि बार बार मांग के बावजूद बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जा रहा है और इस बार नीतीश कुमार के पास मौका है। अब आइए आपको दिखाती हूं कि अगर विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है बिहार को या किसी भी राज्य को तो उसे क्या फायदा होता है, क्या मुनाफा मिलता है। राज्य में चलने वाली केंद्रीय योजनाओं में केंद्र सरकार की हिस्सेदारी बढ़ जाती है। सबसे बड़ी बात यह है केंद्रीय फंड में नब्बे फीसदी का अनुदान होता है, सिर्फ दस फीसदी कर्ज जो ब्याज मुक्त होता है। इसके अलावा केंद्रीय योजनाओं में हिस्सेदारी ज्यादा हो जाती है, स्टेट उद्योग में भी जो केंद्र सरकार है उसकी हिस्सेदारी बढ़ जाती है, इनकम जो है उसे बढ़ाने की कोशिश की जाती है। तो देखिए ये सब कुछ है। एक्साइज कस्टम ड्यूटीज में बड़ी राहत मिलती है, केंद्र सरकार की ओर से मिलने वाले फंड में नब्बे फीसदी अनुदान होता है जबकि सिर्फ दस फीसदी कर्ज होता है जिस पर राज्यों को ब्याज तक नहीं देना पड़ता। और यही फायदा नीतीश कुमार चाहते हैं कि बिहार को मिल जाए ताकि बिहार में जो गरीबी दर है उसे कम किया जा सके, बिहार में जो स्टेटस है जनता का, जो गरीबी दर है उसे पूरी तरीके से खत्म किया जा सके। और इसीलिए विशेष राज्य की मांग नीतीश कुमार की तरफ से उठाई जा रही है और ये मांग तो टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू की तरफ से भी आंध्र प्रदेश को लेकर उठाई जाती है। बहरहाल स्पेशल स्टेटस को लेकर अब किस तरीके के बयान सामने आ रहे हैं ये आपके सामने रखते हैं। गोपालगंज सीट से फिर सांसद बने आलोक कुमार सुमन का बयान सामने आया है और आलोक सुमन ने कहा है कि स्पेशल स्टेटस हमेशा से हमारे एजेंडे में रहा है और हमने हर सरकार से इसकी मांग की है। आलोक सुमन ने कहा कि उनकी पार्टी ने सभी सरकारों के सामने स्पेशल दर्जे का मुद्दा उठाया है। क्या कुछ कहा आलोक कुमार सुमन ने, आपको सुनवाते हैं।
एनडीए के पार्ट हैं, एक साथ चुनाव लड़े हैं और उन्नीस सौ पंचानवे से एनडीए हम लोग भाजपा के साथ है और सबसे पुराने एलाई हैं, इसलिए बदलने का कहाँ कोई सवाल उठाता, ऐसी कोई बात नहीं है। हमारे इसको परम पूज्य मुख्यमंत्री जी ने क्लियर कर दिया है और हम लोग एनडीए के साथ हैं, एनडीए के साथ रहेंगे। जो भी ऐसा कहा जा रहा है वो केवल समाज में, देश में भ्रम फैलाने के लिए किया।
किन शर्तों पे साथ रहेंगे, क्या मंत्रालय चाहिए, इस तरह की कुछ बात हुई है क्या?
नहीं, ऐसी कोई बात अभी नहीं हुई है। तो प्रधानमंत्री जी का अधिकार है, उनका अधिकार क्षेत्र है, ऐसी अभी कोई बात नहीं है।
स्पेशल स्टेटस की मांग बिहार में वर्षों से आप लोग करते रहे, एक बार फिर से डबल इंजन की बात कर रहे हैं, क्या इस बार वो संभव हो पाएगा इस सरकार में?
सरकार बनने दीजिए, फिर उसके बाद देखेंगे।
आप लोगों की ये एजेंडे में है ये स्पेशल स्टेटस?
तो हमेशा से रहा है, हाँ, ये मांग हमेशा से रहा है।
ये मांग होगी एक बार।
हाँ, तो इसमें तो कोई नहीं है, कोई भी सरकार थी उसमें भी हम लोग मांग रहे थे और वो तो मांग है बिहार के विकास के लिए, ऐसी और कोई बात नहीं है उसमें।
तो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, ये मांग नीतीश कुमार की, उनकी पार्टी की, आरजेडी की तरफ से भी उठाई जा रही है। अब ये समझिए कि बिहार को जब विशेष राज्य का दर्जा अगर दिया जाता है, इस मांग को अगर पूरा किया जाता है, तो उसका रास्ता क्या हो सकता है, ये आपको बताते हैं। देखिए, सरकार के गठन के बाद जुलाई में बजट आएगा और ऐसे में वित्त मंत्रालय एक विशेष पैकेज बिहार के लिए तैयार कर सकता है। बिहार को विशेष दर्जा देने का प्रस्ताव लाया जा सकता है। इसमें पैकेज में बिहार को एक लाख करोड़ रुपए दिए जा सकते हैं। एक लाख करोड़ रुपए एक साल में रिलीज किए जाएंगे केंद्र सरकार की तरफ से और इसका सीधा फायदा बिहार को होगा। लेकिन इसके लिए नई सरकार जब गठित होगी, बाकायदा बजट जब आएगा तो प्रस्ताव लाया जाएगा और ये प्रस्ताव जब लाया जाएगा तो उसमें बिहार को एक लाख करोड़ रुपए की मदद केंद्र सरकार की तरफ से दी जा सकती है। कुल बारह सांसद हैं नीतीश कुमार के पास और ये बारह सांसदों की ताकत यह है कि नीतीश कुमार एक बार फिर से जीवित हो चुके हैं। अभी तक कहा जा रहा था कि बिहार की राजनीति में नीतीश कुमार रिलेवेंट नहीं रह गए हैं, वही नीतीश कुमार अब इस मुकाम पर आकर पहुंच गए हैं कि वो अपनी मांगे सरकार से मंगवा सकते हैं। अब बिहार में इंडिया अलायंस ने पिछली बार के मुकाबले बेहतर तो परफॉर्म किया है, सीटें तो जरूर इंडिया अलायंस की बढ़ी हैं, लेकिन यहां एनडीए ही सबसे बड़ा दल साबित हुआ है। हालांकि tejashwi yadav जरूर एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। हालांकि tejashwi yadav सबसे कमजोर एलाई पार्टनर इंडिया गठबंधन के साबित हुए हैं। जितनी उनसे उम्मीद थी बिहार में, उतना कमाल नीतीश कुमार के सामने tejashwi yadav कर नहीं पाए। लेकिन tejashwi yadav भी कैसे स्पेशल स्टेटस की डिमांड को दोहरा रहे हैं, सुनवाते हैं आपको।
अयोध्या में राम जी का आशीर्वाद तो इंडिया गठबंधन को हम लोगों को मिला। तो कहीं भी जो है आप देखिएगा, एक चीज़ तो साफ हो गया कि जो मोदी जी की बात करते थे कि मोदी फैक्टर, मोदी फैक्टर, वो ख़त्म हो गया। भाजपा जो है मेजॉरिटी से दूर चली गई है। जो सहयोगी हैं अब उन पर डिपेंडेंट है। और हम लोग तो खुशी है इस बात की कि भाई चलो हम लोग जो संविधान लोकतंत्र रोकने बस बचाने का जो प्रयास था उसमें हम लोग जो है काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं। अब हमारी यही उम्मीद है कि जो भी नई सरकार बने, खास तौर पे बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाए कि हमारी सरकार प्रयासरत तो हम लोग रहेंगे। उसमें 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 देखिए प्रयासरत लोगों को रहना चाहिए, क्यों नहीं रहना चाहिए।
अब देखिए, जेडीयू के साथ साथ आरजेडी भी यही मांग उठा रही है। जेडीयू लंबे समय से मांग उठाती रही है, लेकिन इसी एनडीए सरकार में एक और महत्वपूर्ण अलाई पार्टनर है, वो है टीडीपी। टीडीपी की तरफ से भी यही मांग उठाई जाती है कि आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए और ये मांग केंद्र सरकार के सामने, एनडीए सरकार के सामने जरूर रखी जाएगी कि जेडीयू अगर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग कर रही है तो टीडीपी भी यही मांग कर रही है। आपको याद दिला दें, दो में जब टीडीपी ने अपना गठबंधन एनडीए से तोड़ा था, उस वक्त यही मांग रखी गई थी। अब किस डिमांड पर सबसे ज्यादा जोर ये दोनों नेता दे रहे हैं, तो देखिए बात यह है, नीतीश कुमार के 12 सांसद हैं, चंद्रबाबू नायडू के 16 सांसद हैं और दोनों ही नेता राज्य को विशेष दर्जे की मांग कर रहे हैं। यानी एक तरफ नीतीश कुमार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाना चाहते हैं, तो चंद्रबाबू नायडू भी आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाना चाहते हैं। दोनों ही पार्टीज की ताकत आप इस बात से समझिए कि इन दोनों ही पार्टीज पर यह निर्भर करता है कि एनडीए की सरकार कितनी मजबूती के साथ चलेगी, कितनी मजबूत रहेगी एनडीए की सरकार। ये इन दोनों चेहरों पर, इन दोनों नेताओं पर डिपेंड करता है और इसलिए दोनों नेता अपने अपनी मांग को रख चुके हैं। न सिर्फ मंत्रालय को लेकर इनकी डिमांड सामने आ रही है, बल्कि यह भी कहा जा रहा है कि विशेष राज्य का दर्जा हमारे राज्यों को दिया जाए। केंद्र सरकार इस पर क्या फैसला लेती है या इन मांगों को कैसे सेटल किया जाता है, इसका जवाब आपको आने वाले एक दो दिनों में मिल जाएगा, क्योंकि 8 जून वो तारीख होगी जब तीसरी बार narendra modi प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। अब और क्या-क्या मांग की जा रही है टीडीपी और जेडीयू की तरफ से, जल्दी से आपको यह भी बताते हैं। देखिए, लोकसभा स्पीकर के पद की दावेदारी टीडीपी और जेडीयू दोनों कर रहे हैं। चर्चा यह है कि नीतीश कुमार रेल मंत्रालय चाहते हैं, इसलिए रेल मंत्रालय मांगा जा रहा है। साथ ही नीतीश चार मंत्री पद भी मांग सकते हैं, तो ये डिमांड नीतीश कुमार की तरफ से की जा रही है। लोकसभा स्पीकर पर दावेदारी जेडीयू रेल मंत्रालय चाहती है। इसका अगर आप रेलेवेंस देखेंगे तो जेडीयू जब भी सत्ता में साझी रही है एनडीए के साथ, तो रेल मंत्रालय अपने पास रखना चाहता है जेडीयू, और इसीलिए एक बार फिर रेल मंत्रालय की मांग हो रही है। नीतीश चार मंत्री पद की मांग भी कर सकते हैं और यही मांग टीडीपी की तरफ से भी की जा रही है। यही मांग जो है वो लगातार चंद्रबाबू नायडू की तरफ से भी की जा रही है। तो देखिए, एक तरफ नीतीश है जो बिहार के लिए स्पेशल स्टेटस की रस्साकशी में जुटे हुए हैं और गठबंधन के साथ नई सरकार बनाने में जुटे हुए हैं, तो दूसरी तरफ इंडिया अलायंस में अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा चुके, अपना कद बढ़ा चुके समाजवादी पार्टी में जीत के बावजूद आपसी खींचतान देखने को मिल रही है। रामपुर से जीते एसपी सांसद मोहिबुल्लाह ने आजम खान पर तंज कसते हुए कहा कि जेल सुधार गृह होता है, जन्नत नहीं। जाने अनजाने में जो गलती होती है उसी वजह से जेल होती है। मोहिबुल्लाह ने यह भी कहा कि वो आजम खान के लिए सिर्फ दुआ कर सकते हैं। सबसे पहले आइए आपको सुनवाते हैं मोहिबुल्लाह नदवी का बयान।
नदवी जी, आजम खान सीतापुर की जेल में है, क्या आप जीत के बाद उनसे मुलाकात के लिए जाएंगे?
देखिए, जेल कोई जन्नत नहीं होती, सुधार गाह होती है। न जाने जाने अनजाने में क्या गलतियाँ होती हैं, इंसान जाता है उसमें तो दुआई की जा सकती है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता।
और मोहिबुल्लाह नदवी के इस बयान को आप ऐसे समझ सकते हैं, जब उनके टिकट को लेकर बातचीत चल रही थी, आजम खान की नाराजगी सामने आई थी, एक खुली चिट्ठी सामने आई थी और मोहिबुल्लाह नदवी अखिलेश यादव की तरफ से चुने गए कैंडिडेट थे। आजम खान अपने समर्थक को टिकट दिलवाना चाहते थे। रामपुर से एसपी के निर्वाचित सांसद मोहिबुल्लाह नदवी से पत्रकारों ने सवाल किया कि क्या आप आजम खान से मिलने सीतापुर की जेल में जाएंगे? उस पर जवाब देते हुए मोहिबुल्लाह नदवी ने आजम खान पर तंज किया और कहा कि जेल जन्नत नहीं, सुधार गृह होती है। जाने अनजाने में गलती होती है तो जेल जाना पड़ता है। आजम के लिए सिर्फ दुआ की जा सकती है। एक बार फिर सुनाते हैं आपको पत्रकारों के सवाल पर क्या कहा नवनिर्वाचित सपा सांसद मोहिबुल्लाह नदवी ने।
नदवी जी, आजम खान सीतापुर की जेल में है, क्या आप जीत के बाद उनसे मुलाकात के लिए जाएंगे?
देखिए, जेल कोई जन्नत नहीं होती, सुधारगाह होती है। न जाने जाने अनजाने में क्या गलतियाँ होती हैं, इंसान जाता है उसमें, तो दुआई की जा सकती है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता।
तो ये रस्साकसी तो चुनावों से पहले चल रही है। टिकट बंटवारे को लेकर बवाल हो रहा था क्योंकि आजम खान तो चाहते थे कि अखिलेश यादव उनके गढ़ से चुनाव लड़ें, लेकिन नदवी को फाइनल किया गया, दिल्ली से लाया गया और अब नदवी के बयान भी ये बता रहे हैं कि रस्साकसी कितनी बढ़ चुकी है। अब नदवी ने बयान दिया तो आजम खान का परिवार भड़क चुका है। आजम खान की पत्नी ने कहा कि नदवी जी का बयान ऐसा लगता है जैसे अनुभव के आधार पर दिया गया है और उन्हें जेल जाने का अनुभव रहा है।
रामपुर से भी सांसद की सीट जीती है समाजवादी पार्टी ने, उसको लेकर क्या कहेंगे?
उन्हें भी मैं मुबारकबाद देती हूँ जो जीते हैं, लेकिन जो कुछ वो कह रहे हैं वो अच्छा नहीं है। और जो उन्होंने अपने बयान दिए हैं उसमें उन्होंने कहा है कि जेल जो है वो सुधार गृह है। ऐसा लगता है कि उन्हें जेल जाने का बहुत गहरा तजुर्बा है और वो पहले जेल जा चुके हैं।
तो तंजीन फातिमा जो पत्नी है आजम खान की, वो पूरी तरीके से इस बयान के खिलाफ हैं और कह रही हैं कि ऐसा लग रहा है जैसे उन्हें जेल जाने का पहला एक्सपीरियंस है। सिर्फ रामपुर नहीं बल्कि मुरादाबाद में भी अब मोहिबुल्लाह के इस बयान की चर्चा हो रही है। वहां से सांसद बनी रुचि वीरा से जब मोहिबुल्लाह के बयान को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि आजम खान पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं और उन पर बयानबाजी से बचना चाहिए।
मुझे सुनने को मिला कि वो आज़म साहब के बारे में कुछ बयानबाजी कर रहे हैं। देखिए, वो आज जो एमपी बने हैं या जो मैं एमपी बनी हूँ वो पार्टी की वजह से बने हैं और आज़म खान साहब उस पार्टी के फाउंडर मेंबर हैं। पार्टी को बनाने में और पार्टी को यहाँ तक पहुँचाने में उन्होंने अपनी मतलब खून पसीना से इस पार्टी को सींचा है, तो उन मतलब उनको भी धन्यवाद करना चाहिए। मैं मेरी तरफ से मुबारकबाद है, वो भी एमपी बने हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं भूलना चाहिए कि वो पार्टी की वजह से चुनाव जीते हैं और पार्टी में आज़म खान साहब का बहुत बड़ा कुर्बानी है।
तो रुचि वीरा नसीहत दे रही हैं। रुचि वीरा के बारे में भी आपको जानकारी दे दूं, रुचि वीरा आजम खान के कैंप की मानी जाती हैं, आजम खान के करीबी मानी जाती हैं और मुरादाबाद में टिकट बंटवारे को लेकर जो कंफ्यूजन हुआ था वो आजम खान की वजह से ही हुआ था और फाइनली रुचि वीरा को ही यहां से टिकट दिया गया, जो अब सांसद बन चुकी हैं।